आज हम चैप्टर थ्री के आईएमपी क्वेश्चंस देखने जा रहे हैं। चैप्टर थ्री से आपको थ्री मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तीन मार्क्स के क्वेश्चन देख के आप डर जाएँगे कि भैया इसके अंदर तो बहुत बड़े आंसर लिखने पड़ते हैं, हमसे याद ही नहीं होता है। कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको आपके आंसर को इजी करके लेके आया हूँ। अब आपको आंसर याद भी रहेंगे और आपके मार्क्स भी अच्छे आएँगे। तो थर्ड चैप्टर के अंदर से बोर्ड ने आपको एक सवाल पूछा है, इसको रीड करो, मैं गारंटी देता हूँ कि आप डर जाओगे। Explain a temple of North Gujarat which has been carved in Iranian style. North Gujarat के अंदर एक टेंपल है जो ईरानियन स्टाइल में बना है। अब आप ये क्वेश्चन देख के डर जाओगे, बोलोगे हमने तो ये कहीं पे पढ़ा ही नहीं था। पढ़ा है बट ध्यान नहीं था आपका। यहाँ पे बात हो रही है सन टेंपल की। अगर आप नीचे ये लाइन देखोगे, the carving of this temple is done in the Iranian school of art. यही सवाल तो है यहाँ पे, आपके आंसर से ही सवाल बना दिया गया है। थोड़ा सा इस तरीके का ध्यान रखो तो आप कभी ऐसा कंप्लेन नहीं करोगे कि भैया हमको बाहर से पूछ लिया गया था। बहुत टाइम पे ऐसा करती है बोर्ड की आंसर से ही क्वेश्चन बना देती है। The Sun Temple is also known as Surya Mandir. Sun Temple को हम सूर्या मंदिर के नाम से भी जानते हैं। It is in the Mehsana district in Gujarat. Sun Temple Gujarat के मेहसाना डिस्ट्रिक्ट के अंदर सिचुएटेड है। The gem was studded in the middle of the crown of the sun god. Sun temple के अंदर जो सन गॉड है उनके क्राउन के ऊपर एक जैम लगाया गया है। अब इसी जैम के ऊपर एक पूरा सा मिस्ट्री है, उसको जानते हैं। The entrance gate on the eastern side, याद रखना कौन से एंट्रेंस गेट की बात हो रही है, ईस्टर्न साइड के एंट्रेंस गेट की बात हो रही है। Of this temple is constructed in such a way that the first ray of the sun fall directly on the gem and the entire sanctum is lit up. जो ईस्टर्न साइड का गेट है उसको इस तरीके से बनाया गया है कि सूर्य की जो पहली किरण है वो जाएगी किसके ऊपर, वो जो जैम लगा हुआ था सन गॉड के ऊपर, उसके ऊपर सूर्य की पहली किरण जब पड़ेगी पूरे एंटायर सेंटम के अंदर सूर्य की किरणें फैल जाएँगी। तो ये खासियत है गुजरात के अंदर जो सन टेंपल है उसकी। याद रखना, क्या याद रखना होगा, ईस्टर्न गेट, सूर्य की पहले किरणें वो कहाँ गिरेंगी, जेम्स के ऊपर गिरेंगी और पूरे सेंटम के अंदर उजाला हो जाएगा। 12 different image of the sun god are seen in this temple. यहाँ पे 12 डिफरेंट इमेज की जब बात की जाएगी तो अलग-अलग 12 मूर्ति या फिर उनकी पोस्टर नहीं है, अलग-अलग 12 रूप देखने को मिलते हैं हमको सन टेम्पल ऑफ गुजरात के अंदर। The carving of this temple is done in the Iranian school of art. मतलब ये जो टेम्पल बनाया गया था, जिस तरीके से आर्किटेक्चर ईरान के अंदर होता था, उसी सेम आर्किटेक्चर स्टाइल के अंदर इस टेम्पल को बनाया गया है। इसीलिए बोला जाता है कि ये जो टेम्पल का स्ट्रक्चर है वो ईरानियन स्कूल ऑफ आर्ट की तरह है। कभी भी आपको जब इस टाइप का क्वेश्चन पूछे तो याद रखना, अगर यहाँ पे बोल दिया जाए कि अमेरिकन स्कूल ऑफ आर्ट, मतलब अमेरिका में जिस तरीके की बिल्डिंग या स्ट्रक्चर बनती है उसी तरीके के स्ट्रक्चर से यहाँ पे भी बिल्डिंग बनाया गया है। ये क्वेश्चन जो होते हैं आपसे यही सवाल पूछ रहे होते हैं। There are 108 small temples in surrounding area. Total 108 temples हैं इस सन टेम्पल के आजू बाजू में। This is world famous for architecture and sculpture. Architecture और Sculpture के लिए जो सन टेम्पल ऑफ गुजरात है वो पूरी दुनिया में फेमस है। अब इसके अंदर आपको क्या हार्ड लग रहा है, अभी मैं आपको वापस से याद करवा देता हूँ कि सन टेम्पल का दूसरा नाम है सूर्य मंदिर, मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट में है, क्राउन के ऊपर जैम लगा हुआ है, इसी जैम के ऊपर सूर्य भगवान की किरण पर पड़ती है तब पूरे सेंटम के अंदर उजाला फैल जाता है। और कौन से गेट से आती है किरणें? ईस्टर्न गेट से आती हैं। ट्वेल्व डिफरेंट रूप देखने को मिलता है हमको। 108 टोटल स्मॉल टेम्पल्स हैं। तो इसके अंदर हार्ड क्या था? इजीली हो जाएगा, बस इस वीडियो को देखते रहो और जो करवा रहा हूँ उसको ध्यान से समझकर याद भी करते जाओ। अभी यहाँ पे जो सवाल पूछा है आपको इस चैप्टर के अंदर इस सेक्शन से सवाल आता है तो आपको बहुत हार्ड लगता है, क्योंकि है भी डेटा याद करना है तो डेटा याद करने में टाइम जाता है। मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा कि थोड़ा सा टाइम लगा लो तो आपका जो भी हार्डनेस था वो निकल जाएगा, वरना अफसोस करते फिरोगे कि ये छोड़ दिया और यही एग्जाम में आ गया। इसीलिए अब इसको आराम से ध्यान से समझ लेते हैं। Write in brief about the architecture of Gujarat. आपको गुजरात के आर्किटेक्चर्स के बारे में बताना है। अभी आप सबको पता है गुजरात हो, महाराष्ट्र हो, यूपी हो, एमपी हो, हमारे देश के अंदर हर जगह पे टेम्पल देखने को मिलेगा, मस्जिद देखने को मिलेंगी, बुद्ध की विहारास स्तूपास देखने को मिलेंगे, गुफाएं देखने को मिलेंगी, उसके बाद चैत्यास देखने को मिलेंगे, जैन टेम्पल्स देखने को मिलेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना था, आपको सिर्फ ये सारी चीजों की एक लिस्ट तैयार करनी थी जिससे आपका आंसर रेडी हो रहा है। थोड़ा सा आप ध्यान लगाओ तो पुराने जमाने में वेल्स और स्टेप वेल्स बनाए जाते थे। हर स्टेट के अंदर लेक भी होंगे, पॉन्ड्स भी होंगे। हर स्टेट के अंदर कहीं ना कहीं से जानवर की मूर्ति मिली होगी, बर्ड्स की मूर्ति मिली होगी, बस उन्हीं का लिस्ट बना देना है। ये आप क्या कर रहे थे, इजीली सा लिस्ट बना रहे थे जिससे आपका आंसर बन रहा था। अब बोलो कि हार्ड लग रहा है, खाली लिस्ट ही तो बनाया और ये सब सारी चीजें आपको याद करनी ही नहीं पड़ेगी। अब बोलो कि हार्ड लग रहा था, ये सारी चीजें आपने क्या की, आपके जनरल नॉलेज का लिस्ट ही बनाया है। Temples, temples of different religious have been built in large number in Gujarat. क्या बात की गई है कि गुजरात के अंदर अलग अलग रिलीजियस के टेम्पल्स बनाए गए हैं। इजी पॉइंट है। The famous temple are Gita Mandir, Veda temple, Jagannath temple, sun temple in Modhera, Ambaji temple, Somnath temple, Dwarka, Mahakali temple.
इसके अंदर आप बोले होगे कि भैया बहुत सारे टेम्पल्स हैं, जहाँ पे भी आप गुजरात के अंदर टेंपल घूमने गए होंगे उनकी भी लिस्ट बना दो तो क्या दिक्कत है, आप सही तो बता रहे हो। आप जहाँ पे गुजरात में मंदिर में घूमने गए थे वो भी तो गुजरात के अंदर ही मंदिर है ना, तो उनकी भी लिस्ट बना दोगे तो भी आपका आंसर होगा पूरा। अब यहाँ पे mosque, mosque was built by Muslim ruler. अब आप सबको पता है कि मस्जिद के अंदर मुस्लिम लोग जाते हैं, तो वही लाइन लिखी है कि मुस्लिम रूलर्स ने मॉस्क्यू बनाया था। The most notable is Jama Masjid, सबसे फेमस जामा मस्जिद है। उसके बाद Sidi Saiyyed grill, mosque of Queen Sipri, Jama Masjid of Champaner. यहाँ पे देखो Jama Masjid, Jama Masjid of Champaner, mosque of Queen Sipri, Sidi Saiyyed grill. एक दो नाम है जो आपको थोड़ा सा हार्ड पड़ जाएगा याद करने में, बाकी मैंने ट्राई किया है कि इजी ही रहे। अब यहाँ पे जैन टेम्पल, ये दोनों जैन टेम्पल्स हैं, ये थोड़े से हार्ड हैं तो इनके नाम और स्पेलिंग दोनों याद कर लेना। ऐसा करना कि पहले स्पेलिंग याद करना तो ऑटोमेटिकली नाम याद रह जाएगा। अब स्टेप वेल्स, अब देखो इसके अंदर मैं जान रहा हूँ कि, अ, काफ़ी हार्ड नाम है, तो इसके अंदर से दो ही नाम याद कर लेना, बट ये स्टेप वेल वाला पॉइंट, अ, काटना मत, स्टेप वेल वाला पॉइंट लिखना और दो नाम याद करना तो भी आंसर पूरा हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको आर्किटेक्चर ऑफ गुजरात के अंदर सिर्फ और सिर्फ लिस्ट बनाना ही सिखाया और यही लिस्ट बनाते बनाते आपका आंसर बन गया, इसलिए टेंशन मत लो, इसी तरीके से मैं आपको पूरा चैप्टर करवाता जाऊंगा। अब ये जो सवाल है कि what is stupa, write a short note on stupa of Sarnath, easy है ये। स्तूपा क्या होता है सबसे पहले उसको समझो। Stupa is an oval shape, oval shape का एक कंस्ट्रक्शन है जिसके अंदर under which the remains of Lord Buddha bodies were kept in a box known as stupa. यहाँ पे इजी सी भाषा समझो कि एक ओवल शेप का स्ट्रक्चर है जिसके अंदर एक चेम्बर है, उस चेम्बर के अंदर बुद्ध भगवान के रिमेन्स यानी अस्थियां रखी हुई हैं, उस कंस्ट्रक्शन को आप बोलोगे स्तूपा। क्लियर है क्या है? एक ओवल शेप का स्ट्रक्चर है, उसके अंदर एक चैम्बर है, उस चैम्बर के अंदर एक बॉक्स है, उस बॉक्स के अंदर बुद्ध भगवान के रिमेन्स यानी अस्थियां रखी हुई है, उन्हीं को आप बोलोगे स्तूपा। आगे बढ़ते हैं। Buddhist religion has gifted caves, viharas, chaityas and stupa. ये जो, अ, केव्स हैं, अ, विहारास हैं, चैत्यास हैं, स्तूपास हैं, ये सारी चीजें हमको बुद्धिस्ट रिलीजन से मिली हैं। अभी आपको यहाँ पे ये दोनों चीज हार्ड लग रही होगी। चैत्यास मतलब पूजा करने की जगह और विहारास मतलब रहने की जगह, यानी बुद्धिस्ट रिलीजन से हमको केव मिला है, अ, रहने की जगह मिली है, पूजा करने की जगह मिली है और स्तूपास मिले हैं। अभी के लिए आप इतना समझो तो आपके दिमाग में क्लियर रहेगा। अब मेन टॉपिक पे आ जाओ, stupa of Sarnath. The Sanchi stupa was built during the Mauryan period. ये जो सांची का स्तूपा है कब बना था? मौर्यन पीरियड में बना था। Sanchi stupa is in MP. आज के टाइम पे ये जो सांची का स्तूपा है वो कहाँ पे आता है? एमपी के अंदर आता है। The original stupa of Sanchi was made of bricks, यानी एक ही चट्टान, एक ही पत्थर को काट के बनाया गया था सांची का स्तूपा, ये इसकी खासियत है।
It was half in size as compare to the present stupa. आज के टाइम पे जो स्तूपा बनाई जा रही हैं उनके मुकाबले ये आधी साइज का है, तो ये याद रखना होगा आपको। The original stupa was made up of bricks. जो ओरिजिनली स्तूपा बनता था उनको एक ही चट्टान को काट के बनाया जाता था, ये आंसर आपको ये बताना चाहता है। अब इसके अंदर आपको याद क्या रखना है कि सांची का स्तूपा मौर्यन पीरियड में बना था, एमपी में है, एक ही सिंगल रॉक से बना था। उसके साथ साथ आजकल जो स्तूपा बनते हैं उसके मुकाबले ये आधे साइज का है, और जो ओरिजिनल स्तूपास बनते थे उनको एक ही चट्टान काट के बनाया जाता था। तो इस तरीके से आप याद रखेंगे तो ही आपको ये लॉन्ग टर्म तक याद रहेंगे। अब यहाँ पे आ जाओ मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो थोड़ा सा लंबा टॉपिक हो जाएगा, बट डरना मत, मैं आपको इजीली करवा दूंगा। From the point of view of town planning Mohenjodaro is the best. Town planning के हिसाब से मोहनजोदड़ो बेस्ट था। It was systematic plan town, system से बनाया गया हुआ टाउन था ये, पूरा सिस्टम से इस टाउन को बसाने की प्लानिंग की गई थी। अब इस टाउन के कंस्ट्रक्शन के बारे में पढ़ लेते हैं। To protect from the flood house were build on the high plinth. अब इसको समझने के लिए समझो कि ये रहा एक ऊंचा सा स्ट्रक्चर, उसके ऊपर हमने घर बनाया हुआ है। इसी ऊंचे स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं प्लिंथ। अपना जो घर होता है अपने रोड से ऊंचा बनाते हैं ना, तो जो नीचे हमने सारा बेस और ऊंचाई बनाई हुई है उसी को बोलते हैं प्लिंथ। अब इससे फायदा क्या होता है कि जब भी बारिश हो तो हमारे घर में पानी नहीं आता है, वही लिखा हुआ है यहाँ पे। The house of rich people were double storied. ये पढ़ने में मुझसे दिक्कत होती है, आपसे अगर होती नहीं है दिक्कत तो आप पढ़ लेना, बट इसका मन, मतलब होता है मंजिल। जो अमीर लोगों का घर था वो दो मंजिल का होता था, और जो कॉमन पीपल का घर था वो सिंगल मंजिल का होता था। अमीर लोगों के घर में पांच से सात रूम होते थे और आम लोगों के घर में दो से तीन रूम होते थे। अब बोलो कुछ हार्ड है, और लिखा भी मैंने बहुत इजी लैंग्वेज में है। अब रोड्स के बारे में पढ़ लेते हैं। रोड्स वर 9.75 मीटर विड, यानी ये जो चौड़ाई है ना ये 9 मीटर की, 9.75 मीटर की होगी इन जगहों की। The small road connect with the big road at right angle. Suppose ये स्मॉल रोड है, ये स्मॉल रोड है, तो ये एक मेन, uh, यहाँ पे बन अच्छे से नहीं रहा है, ये एक मेन रोड है, इससे जाके ये लोग कनेक्ट हो रहे हैं। तो स्मॉल रोड, ये देखो राइट एंगल बन रहा है, राइट एंगल पे कनेक्ट हो रहे हैं, वही लिखा हुआ है। The main road were straight and without turning. ये जो मेन रोड है वो पूरे सीधे होते हैं, ये इसमें कोई टर्न नहीं होता है, बाकी सारे छोटे रोड्स इनके अंदर आके मिलते हैं। Street lamp were found in Mohenjodaro. जो स्ट्रीट हैं, जो रास्ते हैं, उनके ऊपर स्ट्रीट लैंप के भी एविडेंस मिले हैं मोहनजोदड़ो टाउन के अंदर। तो यहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम के बारे में जानो। ड्रेनेज सिस्टम मतलब gutter line. The drainage system was unique feature of Mohenjodaro town. ये जो मोहनजोदड़ो टाउन है उसका जो ड्रेनेज सिस्टम था वो सबसे यूनिक फीचर है इस टाउन का। Every house had a cess pit. Cess pit का मतलब होता है कि कचरा स्टोर करने वाला गड्ढा।
सपोज एक घर है, उस घर के नीचे गड्ढा बना दिया गया, तो हम लोग जो नहाए धोएँगे वो जो कचरा है हमारे नहाने धोने का, वो सारा एक गड्ढे के अंदर चला जाएगा। तो वो गड्ढा जो है जिसके अंदर गंदगी स्टोर हो रही है, उसी को बोला जाता है सेसपिट। मोहनजोदड़ो के अंदर जो भी घर थे उनके पास अपना खुद का गंदगी स्टोर करने वाला गड्ढा था, जिसको आप बोलते हो cesspit. Dirty water drain out from town through the cesspit. इन्हीं सेसपिट के द्वारा सारे गंदे पानी शहर से बाहर निकाल दिया जाता है। आज के टाइम पे जो हमारी गटर लाइन है, इसी कॉन्सेप्ट को लेके हमने गटर लाइन बनाई हुई है। हमारे घर से जो पानी है गटर लाइन में जाता है, इसी गटर लाइन से शहर के बाहर पूरा गंदा पानी चला जाता है। तो ये जो मोहनजोदड़ो का ड्रेनेज सिस्टम था, यहीं से इंस्पायर होके हमने आजकल के टाउनशिप के अंदर गटर लाइंस बनाई हुई है। इतने स्मार्ट थे ये लोग। अब यहाँ पे पब्लिक बाथ की बात कर लेते हैं। There was an arrangement to put fresh water in and in dirty water out. अच्छा पानी अंदर आ सके, गंदा पानी बाहर जा सके, इस तरीके से पब्लिक बाथ बनाई गई थी मोहनजोदड़ो के अंदर। फैसिलिटी ऑफ हॉट वाटर, समझ रहे हो, जब ठंडी पड़ेगी तो वहाँ पे गर्म पानी भी मिलता था पब्लिक बाथ के अंदर। Small room for changing the cloth, मतलब कि छोटे-छोटे चैम्बर्स बनाए गए थे जिसके अंदर लोग जाके कपड़े भी चेंज कर सकते थे। Public bath might be use for festival, religious ceremony. कोई त्योहार हो अगर साथ में मनाना है तो यहीं पे सारे नहा लेते थे। कोई रिलीजियस सेरेमनी हो, जैसे आजकल गणेश चतुर्थी है, गणेश जी को बिठाना हो, सारे गाँव यहाँ पे आए, किसी को नहाना धोना हो तो पूरे लोग इसी पब्लिक बाथ का यूज कर लें। इस तरीके से टाउन प्लानिंग की गई थी मोहनजोदड़ो की। अब हम पब्लिक बाथ के साथ पब्लिक बिल्डिंग को भी पढ़ लेते हैं। Public building use as a town hall और as a theatre and administrative office and greenery. अब यहाँ पे समझाता हूँ, आजकल के जमाने में हमने गार्डन का कॉन्सेप्ट सुना है। अगर कोई भी मीटिंग करनी हो सोसाइटी को तो गार्डन में आ जाना या क्लब हाउस में आ जाना। उसी तरीके से मोहनजोदड़ो के अंदर पब्लिक बिल्डिंग्स बनाई गई थी जिसका यूज होता था एज अ टाउन हॉल। लोगों को एंटरटेनमेंट के लिए अगर कुछ भी करना हो तो एज अ थिएटर यूज कर लेते थे। अगर सभा की, प्रजा की, राजा को कोई मीटिंग रखनी हो तो यहाँ पे पब्लिक बिल्डिंग के अंदर ही रख दिया जाता था। ग्रेनरी, अनाज को स्टोर करने के लिए भी यूज किया जाता था पब्लिक बिल्डिंग को। Public building have been use to give shelter to soldiers. अगर सपोज शेल्टर चाहिए, जैसे आजकल हमारे देश में कहीं पे भी अटैक हो जाए तो सोल्जर्स आते हैं तो उनको रहने की जगह देनी पड़े, उसी तरीके से उस समय पे भी अगर लड़ाई हो रही हो तो सोल्जर्स को रहने के लिए पब्लिक बिल्डिंग को यूज किया जाता था। इतने स्मार्टली मोहनजोदड़ो टाउन को बनाया गया था। आप सोच सकते हो कि आज से पाँच हजार सात हजार साल पहले की बात कर रहा हूँ, इतने स्मार्ट थे तब के इंजीनियर और इस तरीके से शहर बसाया था। अब एक यहाँ पे सवाल पूछा है जिसको देख के डरना नहीं है। How can we say that people of Mohenjodaro were very careful about their health और हाइजीन?
हम कैसे बोल सकते हैं कि जो मोहनजोदड़ो के पीपल थे वो बहुत ही अपने हेल्थ को लेके, हाइजीन को लेके केयरफुल थे? उसका आंसर देना है। The drainage system was a unique feature of Mohenjodaro. अगर कोई भी इंसान, कोई भी सभ्यता अपने हेल्थ और हाइजीन को लेके केयरफुल है ना, तो वो सबसे पहले ड्रेनेज सिस्टम के ऊपर काम करेगी। हम जो गंदगी करते हैं, नहाते हैं, धोते हैं, बाथरूम जाते हैं, अगर उसका पाइपलाइन हम अपने घर के बाजू में ही कर देंगे तो पूरी गंदगी बाजू में स्टोर होगी और उसी गंदगी से बीमारी फैलेगी। यानी हेल्थ और हाइजीन का कनेक्शन जो है इस चैप्टर में ड्रेनेज सिस्टम से है। तो आपको जब भी हेल्थ एंड हाइजीन के बारे में पूछेगा मोहनजोदड़ो के, तो आपको ड्रेनेज सिस्टम का आंसर लिखना पड़ेगा। Every house had a cesspit, ये मैंने आपको समझाया था। डर्टी वाटर ड्रेन आउट, ये वाला भी समझाया था। यहाँ पे ये जो लाइन है ये मैंने आपको नहीं समझाया था। अब इसको पढ़ते हैं। There was stone lid above sewer, अजीब सा स्पेलिंग है बट याद करना इसका प्रोनाउंसिएशन है श्वर, श्वर। मैंने गूगल से किया था तो ऐसे ही वो बोल रही थी, श्वर, सुअर नहीं श्वार। पाइप का कनेक्शन है, इसको बोला जाता है श्वर। उसी के ऊपर जो ढक्कन लगा देंगे हम, ताकि कुछ गंदा वंदा हो तो इसी ढक्कन को हटा के हम गटर लाइन को साफ कर सके। इस पाइप लाइन को बोलेंगे स्वर और वो जो उसके ऊपर ढक्कन होता है उसको बोलते हैं stone lid. Sewer were clean by opening the lid. अभी मैंने आपको समझा दिया कि ये जो ढक्कन है स्टोन का, उसको हम निकाल देंगे, बाद में अपने गटर लाइन को साफ कर लेंगे। Such a drainage system was found in Crete Island in the Mediterranean Sea region. Crete Island के मेडिटेरियन सी रीजन में भी सेम टाइप का सिस्टमेटिक ड्रेनेज सिस्टम दुनिया में पाया गया है। This planned, systematic and efficient drainage system proved that they were very careful about their health and hygiene. ये सारी चीजों को देख के हम बोल सकते हैं कि वो अपने हेल्थ और हाइजीन को लेके काफी केयरफुल थे। अब यहाँ पे एक सवाल है कि why is the Gupta period regarded as a golden age of Indian art? Gupta period को इंडियन आर्ट का गोल्डन पीरियड क्यों कहा गया है, इसका आपको आंसर देना पड़ेगा। The Gupta period is well known as the golden period. Answer को बड़ा करने के लिए लाइन लिखी है। During their period art, culture, architecture and literature were grown. चाहे आर्ट का सेक्टर हो, कल्चर का हो, आर्किटेक्चर का हो, लिटरेचर का सेक्टर हो, सारी चीजों के ऊपर काम हो रहा था गुप्ता पीरियड के अंदर। The art of building Hindu temples developed during the art of building Hindu temple developed during the Gupta period. Hindu temples को बनाने का जो कल्चर चला है वो कब से चला है? गुप्ता पीरियड से चला है। अब यहाँ पे कुछ चीजें देख लेते हैं। List of temple during the Gupta period. Gupta period के टाइम पे कौन-कौन से टेम्पल्स बने थे उनके बारे में जान लेते हैं। पार्वती टेम्पल एट नीनावा जबलपुर के अंदर है। अगर आपको नीनावा नहीं याद है तो जबलपुर लिख देना। शिवा टेम्पल एट भूमरा नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है भूमारा।
Shiv temple at Bhumara अभी के समय में एमपी में है। नरसिंह टेम्पल इन एमपी। तो ये कुछ टेम्पल के लिस्ट हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे। गॉब टेम्पल एट जामनगर, जामनगर के अंदर एक गॉब टेम्पल भी है, वो भी इसी का आंसर है। A large number of stupas, viharas, chaityas, pillars were built during the Gupta period. Temple के साथ साथ स्तूपास भी, विहारास भी, चैत्यास भी, पिलर्स भी बनाए गए थे गुप्ता पीरियड में। अब best sculpture during the Gupta period, sculptures यानी समझो कि मूर्ति। अभी के लिए आप इतना समझो कि बेस्ट मूर्ति कौन-कौन सी गुप्ता पीरियड के अंदर बनाई गई थी, उसके लिस्ट जानते हैं। Buddha statue at Sarnath, Sarnath के अंदर एक बुद्धा की स्टैचू है, वो भी गुप्ता पीरियड में बनी थी। Statue of Lord Vishnu at Mathura, Mathura के अंदर लॉर्ड विष्णु की स्टैचू है, वो भी गुप्ता पीरियड में बनाई गई थी। स्टैचू ऑफ महावीर स्वामी, वो भी गुप्ता पीरियड में बनाई गई थी। Caves are the famous architecture during the Gupta period. Gupta period के अंदर बहुत सारे केव्स भी बनाए गए थे। इन सारी चीजों के ऊपर काम हो रहा था और सक्सेस मिल रहा था। आज तक हमारे पास ये सारी चीजें हैं, तो कितने अच्छे से इनके ऊपर काम हुआ होगा। इन्हीं सारी कारणों की वजह से आप बोल सकते हो कि गुप्ता पीरियड जो है गोल्डन पीरियड था इंडियन आर्ट एंड आर्किटेक्चर के अंदर। अब यहाँ पे एक सवाल है, write about the ancient city of Dholavira. Dholavira एक शहर था, उस शहर के बारे में हमको थोड़ा सा आंसर जानना होगा। It was a systematic plan town, ये एक सिस्टमेटिक टाउन प्लान था। This town has the feature of Indus Valley civilization. इस टाउन के अंदर जो भी कंस्ट्रक्शन किया जा रहा था या इस टाउन को जब बनाया जा रहा था तो इंस्पिरेशन लिया जा रहा था इंडस वैली सिविलाइजेशन से, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। This town is similar to Harappa. Indus Valley civilization और हड़प्पा दोनों जगह से इंस्पिरेशन लेके धोलावीरा टाउन को बनाया जा रहा था। Dholavira is situated about 140 kilometre away from Bhuj in Khadir Bet in Bhachau taluka. देखो भचाऊ जेठालाल का गांव है, जो भी तारक मेहता देखता होगा उसको पता चल गया होगा कि भचाऊ तालुका के अंदर, अब भचाऊ कहाँ पे है, भुज के अंदर, वहां से 140 किलोमीटर दूर आप जाओगे तो आपको धोलावीरा देखने को मिल जाएगा। The palaces and walls were painted with white colour. जो धोलावीरा के पैलेसेस थे, वॉल्स थे, उनको व्हाइट कलर के पेंट से पेंट किया जाता था। Strong protection around the town, town के लिए स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्शन की बंदोबस्त भी थी इस टाउन के अंदर। Wall made up of clay, stone and bricks for strong protection. Strong protection हो सके इस शहर का, इसीलिए क्ले हो, स्टोन हो, ब्रिक्स, सारी चीजों को मिला के वॉल को बनाया गया था। Arrangement was made for a water purification system.
पानी प्यूरिफाई हो सके, फिल्टर हो सके, उसका भी बंदोबस्त अरेंजमेंट था इस टाउन के अंदर। तो यहाँ पे आपका इसका आंसर हो गया पूरा। अब जो मैं आपको क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ उसको देखो, write about the caves in Gujarat. जब आप टेक्स्ट बुक पढ़ रहे होंगे तब आपको इसके अंदर बहुत सारा डेटा होगा और वो जो डेटा था वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड और हार्ड है, इसीलिए मैं जितना आंसर बना के लाया हूँ इतना लिख देना। लगभग तीन में से तीन नहीं बट दो मार्क्स तो मिल जाएंगे, बट आपका बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस कम हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है केव एट जूनागढ़। जूनागढ़ के केव्स के बारे में ही आपको यहाँ पे सिर्फ एक्सप्लेन कर दोगे तो भी दो मार्क्स मिल जाएंगे। There are three groups of cave in Junagadh. Juna के अंदर जो केव्स हैं उनके तीन ग्रुप हैं। ग्रुप ऑफ बाबा प्यारा केव्स, क्या लिखा हुआ है ये याद रखना, देखो थोड़ा यहीं पे हो गया ना कॉम्प्लिकेशन। बाबा प्यारा caves, Uparkot caves, caves of Khapra Kedia Kund, ये नाम पहले याद कर लो उसके बाद वीडियो में आगे जाना। Group of Baba Pyara caves, it is situated near Baba Pyara Math. इसको मैथ नहीं पढ़ोगे, मठ पढ़ोगे, मठ मठ। तो ये कहाँ पे है? बाबा प्यारा केव्स, बाबा प्यारा मठ में। There are sixteen caves in three layers, यहाँ पे टोटल सिक्सटीन केव्स हैं, थ्री लेयर में है। Upper Kot caves, there caves are two storied, ये भी मुझसे बुलवाया नहीं जाता है यार। दो मंजिल के केव्स आपको अपर कोट केव्स के अंदर देखने को मिलेंगे। They were carved at the end of the second century. Second century जब खत्म हो रही थी तब इनका निर्माण यानी इनका बनावट किया गया था। Their caves are in ruin condition. यहाँ पे जो केव्स हैं वो बर्बाद हो रही हैं, टूट फूट रही हैं, खंडर हो चुकी हैं। They were carved in the third century. Third century में इनको बनाया गया था। There are about twenty pillar in this caves. यहाँ पे आपका गुजरात के केव्स के बारे में इंफॉर्मेशन मैंने दे दी। मैं जान रहा हूँ इसके अंदर काफ़ी डेटा है, याद कर लेना थोड़ा सा, उसके बाद ही आगे बढ़ना इस चैप्टर में। अब यहाँ पे एक सवाल है, इसका आंसर आप ज़्यादा बड़ा नहीं लिख सकते हो, तो जितना आंसर है उतना ही लिखना। ये मत सोचना कि इसके अंदर और बड़ा आंसर नहीं लिखे तो मार्क्स कैसे मिलेगा, टेक्स्ट बुक के अंदर ही इतना आंसर दिया हुआ है। Give information about the architecture of gopuram. आपको अभी गोपुरम के बारे में बताना है। गोपुरम होता क्या है? Gopuram means entrance of temple. Temple के जो एंट्रेंस होते हैं उन्हीं को गोपुरम बोला जाता है। Pandya ruler built high outer wall and beautifully decorated gate outside the temple. ये आपका टेम्पल है, उस टेम्पल का ये गेट होगा, वहां पे ये लोग ने इस तरीके का एक स्ट्रक्चर बनाया होगा, इसी को बोलते हैं गोपुरम। ये जो ऊंचा सा इस तरीके से ये रहा वॉल, उसके ऊपर एक ऊंचा सा जो एंट्रेंस गेट बनाया होगा उसी को बोला जाता है गोपुरम। ये ब्यूटीफुल भी होता है और डेकोरेटेड भी किया होता है। The gates of this temple are known as gopuram. इसी गेट को बोला जाता है gopuram. The artistic glory of gopuram has become more popular than its temple. Temple से ज्यादा इनकी आर्टिस्टिक ग्लोरी दुनिया में फेमस है, मतलब इनका बनावट ज्यादा फेमस है। किनका? गोपुरम का। किसके कंपेयर में? मंदिर से, यानी मंदिर से ज्यादा सुंदर होते हैं गोपुरम।
Gopuram of Kanchi and Madurai temple are famous. Kanchi और मदुरई के जो गोपुरम है वो पूरी दुनिया में फेमस है। It gives beautiful pleasure to the viewers eyes. देखने वाले को बहुत ही सुकून पहुंचाते हैं ये गोपुरम। तो यहाँ पे गोपुरम भी हो गया पूरा, टेंशन मत लेना, इतना ही आंसर है। अब यहाँ पे आपको एक सवाल पूछा है, explain the town planning in ancient time. आपने मोहनजोदड़ो पढ़ा हुआ है ना, उसके अंदर जो कंस्ट्रक्शन वाला आंसर है आप उसको इसके अंदर पूरा लिख दोगे तो आपका आंसर हो जाएगा पूरा। उसके बाद आप रोड, उसके बाद क्या बचता था उसके अंदर, पब्लिक बाथ, पब्लिक बिल्डिंग और ड्रेनेज, इनके वजह भी एक एक पॉइंट लिख दोगे तो भी आपका पूरा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, तो टेंशन नहीं लेना है। Lothal was an important port of India, explain the statement. Lothal India का एक इंपॉर्टेंट पोर्ट था, इसका जवाब आपको देना है। It was a systematic plan town, ऊपर भी सेम लिखा था। This town has the features of, ये भी ऊपर आपका आंसर बढ़ाने के लिए मैंने सेम लिखा हुआ है। ये जो लाइन है ये वाली, इसको मैंने आपका आंसर बढ़ाने के लिए रिपीटेड मोड में लिखा हुआ है, इसको ही याद कर लो तो आपके जितने भी टाउन्स हैं उनके अंदर ये दोनों कॉमन लाइन लिख ही देनी है स्टार्टिंग में। It also belong to the Indus Valley civilization, ये भी कॉमन लाइन है। अब यहाँ से मेन आंसर चालू हुआ है, बट देखो ये तीन कॉमन लाइन की वजह से आपका आंसर कितना बड़ा हो गया। वही मैं आपके लिए ऐसी ट्रिक लाता रहता हूँ, इसीलिए देखते रहो। अहमदाबाद के ढोलका, ढोलका तालुका के अंदर आता है हमारा Lothal. It is situated between two rivers, Bhogavo and Sabarmati river. Sabarmati river और भोगावो रिवर के बीच में आपका लोथल शहर आया है। हम लोग ने इसके लिए एक फालतू सा शॉर्टकट बनाया था कि ढोल बजाते बजाते हम भोगावो से साबरमती भागेंगे, बीच के अंदर हमारा लोथल आ जाएगा। Researchers found a huge dockyard towards the eastern part of the town. Town के ईस्टर्न पार्ट के अंदर रिसर्च करने वालों को एक ह्यूज डॉकयार्ड मिला था। डॉकयार्ड मतलब कि शिप को पार्क करने वाली जगह। जो ईस्टर्न पार्ट था इस शहर का, उसके अंदर रिसर्च करने वालों को शिप पार्किंग करने वाली जगह मिली। उसी से आइडिया लगाया जाता है कि लोथल जो है वो एक इंपॉर्टेंट पोर्ट था इंडिया का। ट्रेड वर्क वाज there. अगर आपको शिप पार्क करने वाली जगह मिली तो उससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि यहाँ पे ट्रेडिंग, ट्रेड वर्क होता होगा। The large godown indicate the undertaking of import export trade. Large godowns देखने को मिले, इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी काम होता होगा। It was a prosperous port of India. Prosperous का मतलब होता है successful. It was a successful port of India. ये सारी चीजों को देख के आप बोल सकते हो कि लोथल एक सक्सेसफुल पोर्ट था इंडिया का।
तो यहाँ पे आपको एक सवाल पूछा है कि write about the art of pillar inscription. को पिलर इंक्रिप्शन के बारे में डिटेल में आंसर देना है। ये आंसर मैंने बड़ा कर दिया है, बट इस आंसर से आप दो आंसर बना सकते हो। ये एक अलग बन सकता है, ये एक अलग बन सकता है, क्योंकि बोर्ड दोनों पूछ लेती है, इसीलिए मैंने यहाँ पे मिक्स करके दे दिया है। दो क्वेश्चन का आंसर एक ही आंसर से मिल जाएगा। The Mauryan emperor Ashoka started the pillar inscription art. ये जो पिलर पे इंक्रिप्शन करवाने का आर्ट था, ये एम्परर अशोका ने चालू करवाया था। This pillar were made from a single rock. एक ही चट्टान को काट के ये पिलर्स बनाए जाते थे। Religious command were engraved on pillar. Engraved मतलब पिलर के ऊपर जो लिखावट करवाई गई होगी उसी को बोला जा रहा है एनग्रेव्ड। तो पिलर के ऊपर जो एनग्रेव्ड करवाया जाता था, जो लिखवाया जाता था, वो रिलीजियस चीजें होती थी, धार्मिक चीजों को पिलर के ऊपर लिखवाया जाता था। एनग्रेव्ड का मतलब देख के डरना नहीं। They were polish then they shine like a glass. वो पत्थर के बनाए जाते थे तो उनको पॉलिश करो तो वो चमकेंगे। The religious command were engraved in Brahmi script. ये जो रिलीजियस कमांड लिखवाए जाते थे वो ब्रह्मी स्क्रिप्ट में लिखवाए जाते थे। अभी ब्रह्मी स्क्रिप्ट को आप डिटेल में मत समझो, बट इतना याद रखो कि पिलर के ऊपर जो रिलीजियस चीजें लिखवाई जाती थी वो किस लैंग्वेज में होती थी? ब्रह्मी स्क्रिप्ट में होती थी। अब यहाँ पे पिलर एट सारनाथ, एक फेमस पिलर के बारे में पढ़ लेते हैं। The most amazing among this pillar is, is the one at Sarnath. ये जो पिलर्स थे उनके अंदर से एक पिलर सारनाथ के अंदर है, वो सबसे अमेजिंग है। क्यों? Pillar has four lion on the top. Pillar के टॉप पे चार लायन है, एक ही साइड देख रहे हैं, एक ही साइड, एक ही साइड और एक उस साइड देख रहे हैं। Four lion facing four direction, जो मैंने आपको बताया कि चार जो लायन है वो चारों दिशा के अंदर देख रहे हैं। धर्म चक्र या धर्म chakras are carved below the lion image. जो लायन की इमेज है टॉप पे, उसके बाद नीचे एक गोल सा चक्र है जिसको हम क्या बोल रहे हैं? धर्म चक्र। Pillar has a sculpture of an elephant, horse and bullock. वो जो हमने धर्म चक्र देखा उसके बाजू में हमको एलिफेंट, यहाँ पे हॉर्स, पीछे बुलक, इस तरीके के स्कल्पचर भी देखने को मिल रहे हैं। Image of four lion have been placed as our national emblem. हमारे नेशनल एम्बलम के अंदर इन्हीं से इंस्पिरेशन लेके चारों शेरों की फोटो लगाई गई है। मैं आपको एक चीज बोलता हूँ कि आप जाके पिलर एट सारनाथ को सर्च मारो तो आपको जब इसकी इमेज मिल जाएगी गूगल से तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये है क्या। जैसे आपने फोटो देखी ये सारी चीजें आपके दिमाग में इजीली फिट हो जाएँगी। तो यहाँ पे पिलर इंस्क्रिप्शन का आंसर हो गया पूरा। जो सवाल है कि write about the Jain temple at Dilwara. Dilwara temple जो है उसके बारे में आपको लिखना है। तो इस टेम्पल के बारे में इतना ज्यादा डेटा नहीं था कि आप इसको तीन मार्क्स में लिखो और पूरे मार्क्स गेन कर सको, इसीलिए यहाँ पे मैंने दो एक्स्ट्रा और इजी लाइन ऐड की है जिससे आपको ये याद रह जाएगा। तो Jain temple are found in various places in India. India के बहुत सारी जगहों पे जैन टेम्पल देखने को मिलता है, कोई हार्ड लाइन नहीं है।
Derasar is the place of worship for Jain. जैसे हिंदू मंदिर में जाते हैं और मुस्लिम मस्जिद में जाते हैं, वैसे ही जैन जो होते हैं लोग वो देरासर में जाते हैं, यानी देरासर उनके पूजा करने की जगह है। अब आ जाते हैं दिलवाड़ा टेम्पल के ऊपर। Dilwara Jain temple are at Mount Abu in Rajasthan. Rajasthan के माउंट अबू के अंदर एक टेम्पल है जिसका नाम है दिलवाड़ा टेम्पल। ये माउंट आबू या माउंट अबू जो आप पढ़ो वो आपकी इच्छा। This temple have achieved world heritage status. पूरी दुनिया के अंदर इसको वर्ल्ड हेरिटेज स्टेटस मिला हुआ है। Dilwara temple are constructed with white marble. White marble से इस टेम्पल को बनाया गया है। This white marble temple were built by Vimal Shah during the Solanki period. Solanki period के अंदर विमल शाह ने दिलवाड़ा टेम्पल को बनवाया था। This temple is a gift of Jain religion to the Indian heritage. Indian heritage को जैन लोगों की तरफ से गिफ्ट मिला है इस टेम्पल के नाम पर। Art lover call this temple poetry in marble. Art lover इसको पोएट्री इन मार्बल टेम्पल बोलते हैं। अगर आपको बोर्ड पूछ लेती है कि write about the poetry in marble structure, तो आपको समझ जाना होगा कि दिलवाड़ा टेम्पल के बारे में बोल रहा हूं। यहाँ पे मैंने जो क्वेश्चन बनाया वो मे बी डिफर कर सकता है, बट आपको याद क्या रखना है, पोइट इन मार्बल। अगर पोइट इन मार्बल आया मतलब आपको दिलवाड़ा टेम्पल के बारे में लिखना है। This Jain temple are famous around the world. ये तो इजी है। तो यहाँ पे एक छोटा सा आंसर कैसे बड़ा करें वो भी मैंने आपको सिखाया और इसका आंसर भी हो गया पूरा। गिव इंफॉर्मेशन अबाउट हड़प्पा। अब आपको हड़प्पा के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है। It was a systematic plan town, same line. This town has the feature of Indus Valley civilization. सारे टाउन्स के अंदर ये लाइन सेम है। Present day Harappa situated in Pakistan. यहां से मेन आंसर चालू हुआ। अभी के टाइम पे जो हड़प्पा है वो पाकिस्तान के अंदर है। The region of the Sapt Sindhu river is a region of our Indian culture. Sapt Sindhu ये क्या होता है पहले इसको जानो। Sapt Sindhu means a combination of seven river. Sapt Sindhu मतलब combination of seven river. Seven river की एक कॉम्बिनेशन था, उसी के आसपास हमारा इंडियन कल्चर बना है। मतलब मैं आपको बोलूं तो ये सातों नदी के आसपास ही पहले इंडिया के लोग रहते थे और यहीं से हमारे देश की शुरुआत हुई, ऐसा भी समझ सकते हो। क्योंकि पहले जमाने में कोई पाइपलाइन मोटर तो थी नहीं, तो लोग नदी के किनारे ही रहते थे। तो वो जो नदी के किनारे रहते थे, उन्हीं नदी के किनारों को या उन्हीं सारी नदी को हम सप्त सिंधु के नाम से जानते हैं। इसी सप्त सिंधु के किनारे पे हमारी सभ्यता बसी थी और आज हमारा इतना बड़ा देश हो गया।
The culture which developed here is known as Harappan civilization. जो सप्त सिंधु के आसपास कल्चर डेवलप्ड हुआ उसको आप हड़प्पन सिविलाइजेशन, या सप्त सिंधु के आसपास जो सिविलाइजेशन डेवलप्ड हुई आप उसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोल सकते हो। वैसे ज्यादातर जो हमारी सिविलाइजेशन है ये सप्त सिंधु वाली जो सेवन रिवर्स हैं इन्हीं के आसपास बसी हैं, ये दिमाग में डाल के चलना। The ancient Indus Valley civilization is also known as the Harappan civilization. ये आपके आंसर को बड़ा करने के लिए मैंने ये लाइन लिख दी है। Copper and stone weapons were found in this place. Copper और स्टोन से बने हुए वेपन्स हमको इस सिविलाइजेशन के वहां से देखने को मिलती है। That is why it is known as copper and stone age. यानी ये लोग कॉपर और स्टोन से बनी हुई सामान को यूज करते थे, इसीलिए इनके समय को बोला गया कॉपर और स्टोन एज। अगर आपको बोर्ड एक सवाल पूछती है कि write about the stone and copper age of human civilization, तो आप समझ जाना कि हड़प्पा के बारे में आपको लिखना है। Its granary and fort were remarkable. Granary मतलब अनाज रखने की जगह और फोर्ट मतलब किला। ये जो दोनों चीजें थी इस टाउन की देखने लायक होती थी। People of this age were wearing ornaments. इस समय के लोगों ने ही ऑर्नामेंट्स को वियर करना शुरू किया। तो यहाँ पे आपका हड़प्पा का भी आंसर हो गया पूरा। ये तीन मार्क्स के जो चैप्टर्स हैं ये थोड़े से डेटा वाले हैं, बट आप अगर इस तरीके से करते जाओगे तो आपके अच्छे मार्क्स बोर्ड में आ जाएंगे, इसकी गारंटी मैं आपको देता हूं। इनके अंदर से अभी भी अगर आपको कोई टॉपिक हार्ड लग रहा है तो मुझे कमेंट करना कि आपको हार्ड क्या लगा, मैं इससे भी इजी तरीके से वो आपको क्लियर करके दूंगा।